दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube channel Afzal LLB को और दबाइए बेल आइकॉन अपडेट हर नया वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप अपने मोबाइल से कैसे Fard khatauni देख सकते हैं। वैसे तो अगर आपको Fard khatauni की ज़रूरत है तो आप किसी भी कंप्यूटर शॉप पे जाइए, जो जन सेवा केंद्र होता है, लोकवाणी केंद्र होते हैं और बहुत सारे ऐसे कंप्यूटर की दुकानें हैं जो एक तरह से सोशल सर्विसेज देते हैं। I mean photocopy, print out या फिर किसी प्रकार के नेट से कोई फॉर्म वगैरह फिल करते हैं तो वो भी आपको Fard khatauni निकाल के दे देते हैं। अगर आप बताते हैं कि आपको इस मौजा आई मीन इस गांव की Fard khatauni चाहिए, इस तहसील में है, इस नाम से है, तो वो आपको सर्च करके बता देते हैं। या फिर अगर आप नाम के ज़रिए और या फिर दाखिल खारिज की डेट के ज़रिए, गाटा संख्या के ज़रिए, खाता संख्या के ज़रिए आप Fard khatauni निकलवाना चाहते हैं तो आप उनको बता करके Fard khatauni निकाल सकते हैं। बात करते हैं कि आप खुद कैसे Fard khatauni निकाल सकते हैं अपने मोबाइल से, तो वो मैं आज आपको इस वीडियो में आपको बताऊंगा। तो इसके लिए आपको अपने मोबाइल के गूगल क्रोम में जाना होगा और यहाँ पर आपको सर्च करना होगा गूगल में भूलेख। जब भूलेख आप सर्च करेंगे तो ये पहली वेबसाइट है, इस पर लिखा हुआ है Bhulekh dot G O V T dot in. ये जो ऑफिशियल वेबसाइट है, गवर्नमेंट की वेबसाइट है, तो इस पर आपको क्लिक करना है। तो चलिए यहाँ पर मैं क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह से ये वेबसाइट ओपन होगी। यहाँ पर इसको एक बार मैं इसको जूम करके आपको दिखा देता हूँ। देखिए, जैसे ही मैंने इसे जूम किया तो यहाँ पर लिखा हुआ है जनपद चुने, तो यहाँ पर आपको अपना जनपद चुनना है। एग्जाम्पल के तौर पर मान लीजिए मैंने यहाँ पर जनपद चुन लिया अलीगढ़, और उसके बाद मुझे चुनना है तहसील, तो यहाँ पर मैंने तहसील को चुन लिया गवाना, ठीक है। अब यहाँ पर बैक इधर हो जाते हैं और यहाँ पे लिखा हुआ है ग्राम चुने। जो भी आपका गांव है, जिस गांव में वो प्रॉपर्टी लगती है, जो भी ज़मीन वगैरह है वो जिस गांव से लगती है, तो उस गांव को इसमें आपको चूज़ कर लेना है। बहुत सारे गांव की लिस्ट है पूरे, ठीक है। तो इसमें आपको वो गांव आपको चुन लेना है। एग्जाम्पल के तौर पे मैं चुन लेता हूँ उदयपुर। यहाँ पर मैंने ये चूज़ कर लिया, तो एक बार मैं इसको जूम आउट करके दिखा देता हूँ। कुछ इस तरह से आपको यहाँ पर ओपन होगा। यहाँ पर देख लीजिएगा, सबसे ऊपर जनपद चुन लिया गया है, तहसील चुन ली गई है और गांव चुन लिया गया है, ठीक है। और यहाँ पर नी-, इसके नीचे वाली लाइन से देखिए, यहाँ पर खसरा गाटा संख्या द्वारा खोजें। अगर आपको खसरा या गाटा संख्या पता है तो यहाँ पर आपको ऐड करनी है इस पर क्लिक करने के बाद, और आप खोजे पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो जो भी Fard khatauni है वो आ जाएगी। या फिर अगर आपको खाता संख्या पता है तो खाता संख्या पर आप क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पर खाता संख्या डालेंगे और खोजे पर आप क्लिक करेंगे तो आप खाता संख्या से Fard khatauni आप निकाल सकते हैं। या फिर अगर आपको खातेदार का नाम पता है, ठीक है, गाटा संख्या पता नहीं है आपको, खाता संख्या पता नहीं है, लेकिन खातेदार का नाम पता है, जिसकी प्रॉपर्टी है उसका नाम पता है, तो आप इस पर क्लिक करके उसके नाम से भी ढूंढ सकते हैं, खोज सकते हैं। अगर आपको मान लीजिए कि आपको कुछ भी नहीं पता है और आपको ये पता है कि किस दिन दाखिल खारिज हुआ, तो अगर आपको डेट पता है तो इस नामांतरण लिखा हुआ है दिनांक खोज, दिनांक से खोजें, तो इस पर क्लिक करके आप वो डेट ऐड करके भी अगर उस दिन किसी का दाखिल खारिज हुआ है तो वो सारी लिस्ट आ जाएगी, आप उसमें से क्लिक करके निकाल सकते हैं। और ऐसे ही मैं आपको एक बार करके दिखा देता हूँ। एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए कि मुझे कुछ नहीं पता है, मैं सिर्फ नाम के द्वारा खोजना चाहता हूँ, तो मैंने यहाँ लिख दिया, यहाँ पे टिक कर दिया खातेदार के नाम द्वारा खोजें, तो इस पर मैंने एक बार क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद यहाँ पर मैंने नाम डाल दिया। ध्यान रहे जो भी आप डालें वो आप डालेंगे हिंदी में। तो यहाँ पर मैंने नाम डाला बाबू, ठीक है, तो यहाँ पर मैंने बाबू लिख दिया। अब मैं खोजे पर क्लिक करता हूँ तो देखिए बाबूलाल कारे सिंह, बाबूलाल कारे सिंह, ये दो Fard khatauni, ठीक है, ये शो हो रही हैं। तो मैं इस पर एक बार क्लिक कर दूंगा और क्लिक करने के बाद उदाहरण देखें तो जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूंगा तो यहाँ पर मुझे एक नंबर डालना होगा। यहाँ पर जो ही जो भी ये कैप्चर कोड है तो इसको मैं एक बार फिल कर देता हूँ, five five G D nine. अब मैं कंटिन्यू पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही मैंने ये कैप्चर डाला उसके बाद ये Fard khatauni मेरी आंखों के सामने ये आ गई। इसको मैं जूम करके एक बार दिखा देता हूँ। देखिए गांव कौन सा है, उदयपुर, परगना खैर, तहसील गवाना, जनपद अलीगढ़, फसली चौदह पच्चीस और चौदह तीस, ठीक है। तो ये फसली वर्ष दिखा रहा है, कौन सी फसली वर्ष में ये जो अपडेट हुआ है वो समय दिखाता है ये, ठीक है। तो उसके लिए होता है भाग वन, और इसका खाता संख्या यहाँ पर दे रहा है, इस Fard khatauni का खाता संख्या है एक सौ चवालीस, ठीक है। ऐसे ही इसमें खसरा संख्या है तीन सौ छः सा, ठीक है। तो ये खसरा संख्या होती है जिसको हम गाटा संख्या भी बोलते हैं।
और इस इस जो ये जो फर्द है, ये जो खाता संख्या है, ये जो गाटा संख्या है, इसका टोटल रकबा कितना है? Point zero zero seven zero hectare, ठीक है। तो ये हेक्टेयर में होती है। इसमें कोई अपडेट आदेश नहीं है, कोई इसमें अभी कोई टिप्पणी भी नहीं है। मतलब कि अगर इन्हें कोई लोन वगैरह लिया है तो वो यहाँ पे टिप्पणी में नीचे शो होता है। यहाँ पे लिखा होता है कि इन्होंने फ़लाना फ़लाना बैंक से इतना लोन लिया है, इनकी ज़मीन बंधक है, ठीक है, या फिर कोई ज़मीन खरीदी जाती है, बेची जाती है तो वो आदेश के नीचे अपडेट हुआ होता है। तो आप पद देख करके भी पता लगा सकते हैं कि ये ज़मीन किसी को बेची जा चुकी है या फिर नहीं बेची जा चुकी है। वो सारा कुछ आदेश में यहाँ पर आया हुआ होता है। यहाँ पर एक तरह से ये पूरी तरह से लेटेस्ट और करंट है, मतलब ऐसा कुछ नहीं है कि इसमें किसी को सेल किया गया है और वो सारा कुछ डेटा इसमें कोई फीड है। तो यहाँ पर अगर किसी को सेल किया जाता है तो यहाँ पे लिख जाता है, यहाँ पे नाम ये सेव यही नाम रहते हैं और यहाँ पे नाम नया पड़ जाता है। और बाद में जब जो जो फसली वर्ष अपडेट होता है तो यहाँ आदेश की जो भी टिप्पणी है वो खाली हो जाती है और उसका नाम यहाँ पर शुरुआत में आ जाता है। तो इस तरह से आप Fard khatauni देख सकते हैं। एक बार बैक करके मैं आपको एक तरीका और दिखा देता हूँ Fard khatauni देखने का। मान लीजिए कि आपको गाटा संख्या पता है, तो एग्जाम्पल के तौर पे आपको गाटा संख्या मैं डाल देता हूँ यहाँ पर 302, ठीक है, सिर्फ आपको कन्वेंस करने के लिए। तीन सौ छः साठ, तीन सौ, तीन सौ छः मैंने किस पे सर्च किया है, गाटा संख्या पे, ठीक है, और यहाँ पे गाटा संख्या डाली है मैं तीन सौ छः, तीन सौ छः मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया। तो यहाँ पर मैं जैसे ही क्लिक करूँगा तो 306 से संबंधित जो भी गाटा संख्या है, 306 सा का खा ग या जो भी है वो सारा कुछ यहाँ पर ओपन हो जाएगा। एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए 306 सा सा के बहुत सारे आ रहे हैं, इसमें अलग-अलग नंबर्स हैं। तो इस पर मैं क्लिक करके, जैसे कि इस पर मैं क्लिक किया और उदाहरण पर मैं क्लिक करूँगा तो ये Fard khatauni ओपन हो जाएगी। ऐसे ही मैं सारी चेक कर सकता हूँ कि इसमें मेरी Fard khatauni कौन सी है, ठीक है, और उसका करेक्ट खाता संख्या क्या है। एग्जाम्पल के तौर पर मान लीजिए कि मुझे गाटा संख्या पता है और मुझे खाता संख्या भी पता है, मैं खाता संख्या के द्वारा Fard khatauni निकालना चाहता हूँ। तो इसके लिए मुझे खाता संख्या पर क्लिक करना होगा ऊपर, और क्लिक करने के बाद यहाँ पर खाता संख्या मैं डाल देता हूँ 144। ये ध्यान रहे हम ये सारी फर्दें उसी गांव में ढूंढ रहे हैं, जिला अलीगढ़, तहसील गवाना और गांव उदयपुर, ठीक है। तो मैंने ये डकिया डाला, ये यहाँ पर ये मैंने डाल दिया खाता संख्या 144। अब मैं सर्च पे क्लिक करता हूँ तो देखिए 144 खाता संख्या के ये मतलब कि इन ये ये लोग जो 144 में दिखा रहा है, अगर हम इनमें से कोई भी किसी पर भी क्लिक करते हैं, ठीक है, तो उस फर्द में इन सभी लोगों के नाम मौजूद होंगे, क्योंकि ये सभी लोग 144 फर्द में मौजूद हैं। और इसका जो टोटल रकबा है वो आप देख सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा उदाहरण, और यहाँ पर मैं कैप, कैप्चर कोड डालूँगा टी B Y S five और टी, मतलब कि जो ऊपर लिखा हुआ है कैप्चर कोड वही सेम मैंने इसमें फिल कर दिया। ये एक तरह से वेरीफाई करता है कि कोई रोबोट तो नहीं है कि वो इस कंप्यूटर को यूज़ कर रहा हो, तो सही बंदा फ़र्द को देख रहा है, इस वेबसाइट को ऑपरेट कर रहा है, तो इसलिए कैप्चर कोड आता है। एक तरह का वेरिफिकेशन होता है कि एज ए ह्यूमन ही इसको यूज़ कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसको ये कैप्चर कोड मैंने फिल कर दिया। अब मैं कंटिन्यू पर क्लिक कर देता हूँ। कंटिन्यू पे क्लिक किया तो देखिए सारे नाम आ गए यहाँ पर। ये सभी लोगों के नाम हैं जो कि इसी खाता संख्या में मौजूद हैं, ठीक है। इसका टोटल रकबा इतना है, यहाँ पर आपने समझ लिया। लगभग ये देखा जाए तो ये जो है, ये तो हेक्टेयर ज़मीन हो गई, ये इसका गाटा संख्या हो गया, ये इसका खाता संख्या हो गया, और यहाँ पर ये जो इसका, ये जो इसका गाटा संख्या आई मीन खसरा संख्या है ये, ठीक है। और यहाँ पर गांव लिखा हुआ है, परगना लिखा हुआ है, तहसील लिखी हुई है, जनपद लिखा हुआ है कि ये प्रॉपर्टी कहाँ पर मौजूद है और इसमें कितने लोग हैं मौजूद, कितने लोगों का इसमें रकबा है, तो वो लिस्ट यहाँ पर आ गई है। नाम ये लिख के आ रहे हैं इतने लोग इस खेत में, ठीक है, इनका रकबा मौजूद है। तो जिन जिन के नाम है वो इस फर्द में, इस खाता संख्या में उनका हिस्सा है। तो ये पूरी फ़र्द हो गई। अब इस फ़र्द को आप सेव कर सकते हैं, इस पर क्लिक करेंगे या फिर इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, और इस तरह, या फिर अगर आप कंप्यूटर से ये वेबसाइट ओपन करते हैं तो उससे आप इसका प्रिंट आउट भी निकलवा सकते हैं। तो इस तरह से मतलब कि आप किसी भी अपने खेत की Fard khatauni अपने मोबाइल से देख सकते हैं। तो यही मैं आपको बताना चाहता था। इसके लिए आपको मतलब कि आपको कहीं कंप्यूटर की दुकान पे जाने की ज़रूरत नहीं है। I mean अगर आप जाते हो तो बीस, चालीस, पचास रुपए में वो Fard khatauni निकाल के देता है। इससे बेहतर ये है कि इस तरह से आप Fard khatauni आप अपने मोबाइल से ही देख सकते हैं और अपने पैसे बचा सकते हैं। सो गाइस, ये था पूरा video. I hope you like this video. अगर फिर भी कोई कन्फ्यूज़न हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। चलिए मिलता हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।